आज हम आप लोगों को टर्नर सिंड्रोम के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। टर्नर सिंड्रोम से ग्रसित स्त्रियां लिंग गुणसूत्रों के लिए मोनोसोमिक होती हैं, अर्थात इनमें केवल एक एक्स गुणसूत्र विद्यमान रहता है। मतलब ये ऐसी स्त्रियां हैं जिनमें दो लिंग गुणसूत्रों में से केवल एक एक्स गुणसूत्र उपस्थित होता है और एक नहीं होता, यानी एक ही है, एक उपस्थित नहीं है, मतलब एक कम हो गया तो इनमें से कुल गुणसूत्रों की संख्या 45 ही हो जाती है। जब एक कम हो गया तो कुल कितने बचेंगे? 45 ही बचेंगे, क्योंकि मनुष्य के शरीर में हम सभी लोग जानते हैं 46 गुणसूत्र होते हैं और 46 में से मैंने बताया था कि दो लिंग गुणसूत्र होते हैं और दो में से एक कम हो गया तो कितने बचे? 45 बचे। इसलिए कहा गया है कि ये लिंग गुणसूत्र के लिए मोनोसोमिक होती है। मोनोसोमिक यानी एक, यानी एक गुणसूत्र बचा तो मोनोसोमिक हो गई, और मोनोसोमिक व्यवस्था के कारण ही इनमें टर्नर सिंड्रोम हो जाता है, टर्नर सिंड्रोम उत्पन्न हो जाता है। जैसा कि आप लोगों को चित्र में दिख भी रहा है, तेईसवें जोड़े में एक लिंग गुणसूत्र बचा हुआ है, इसीलिए टर्नर सिंड्रोम इस स्त्री को हो गया है। इस तरीके की स्त्रियों का कद छोटा, जननांग अल्प विकसित होते हैं। कद कैसा होता है? छोटा सा हो जाता है, और जननांग जो होते हैं वो अल्प विकसित हो जाते हैं, पूर्ण रूप से विकसित नहीं होते हैं। वक्ष जो होता है वो चपटा सा होता है, और जनद या कह लीजिए कि जो अण्डाशय होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं, और अगर होते भी हैं तो अर्ध विकसित होते हैं, पूर्ण रूप से विकसित नहीं होते हैं। अतः ये स्त्रियां नपुंसक या बांझ होती हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि ऐसी स्त्रियों का शरीर और जननांग अल्प विकसित होने के कारण ये बांध या बांझ हो जाती हैं, और इनका वक्ष चपटा, कद छोटा होता है। बाल्यावस्था में तो ये स्त्रियां सामान्य लड़कियों जैसे ही दिखाई देती हैं, यानी जब बच्चियां होती हैं, बाल्यावस्था होती है इनकी, तब ये बिल्कुल सामान्य लड़कियों की तरह ही दिखाई देती हैं। लेकिन किशोरावस्था में अंडाशय के अविकसित होने के कारण बांध्य होती हैं, और जब किशोर हो जाती हैं, बड़ी हो जाती हैं, तो क्या होता है कि अंडाशय विकसित नहीं होता है, जिसके कारण ये बांध्य हो जाती हैं, और इनमें मादा हार्मोन्स एस्ट्रोजन का भी अभाव होता है। जो मादा हार्मोन्स एस्ट्रोजन स्रावित होता है वो हार्मोन भी इन स्त्रियों में स्रावित नहीं होता है। क्यों? ये जननांगों से संबंधित रोग है, यानी लिंग गुणसूत्रों से संबंधित विकार उत्पन्न हुआ है टर्नर सिंड्रोम, इसलिए ये सारी चीजें हो रही हैं। आप लोगों को बता दें कि कभी-कभी एक्स गुणसूत्र में अवियोजन के कारण ऐसे अंडे बन जाते हैं जिनमें से एक में तो एक्स गुणसूत्र पहुंच जाते हैं, लेकिन दूसरे में एक भी नहीं पहुंचते हैं। जब एक्स गुणसूत्र विहीन अंडा एक्स गुणसूत्र वाले शुक्राणु द्वारा निषेचित होता है तो इस प्रकार XO की असामान्य स्त्री बनती है, यानी इस प्रकार से टर्नर सिंड्रोम विकसित हो जाता है।